पिछले दिनों उनहत्तरवां राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह नई दिल्ली के विज्ञान भवन में आहूत था। प्रतिष्ठित दादा साहब फाल्के सम्मान इस बार रुपहले पर्दे की बेहतरीन अभिनेत्री रही वहीदा रहमान को मिला। वहीदा रहमान अपने बेटे सोहेल रेखी के साथ पुरस्कार लेने समारोह स्थल पर पहुंची। विज्ञान भवन के निर्धारित गेट से हॉल तक पहुंचने के लिए उन्हें अकेले ही ये लंबा सफर तय करना पड़ा। उनके साथ चलने के लिए किसी प्रोटोकॉल ऑफिसर को भी नियुक्त नहीं किया गया था। बेटे को भी उनके साथ उस गेट से प्रवेश की अनुमति नहीं मिली थी। वहीदा को चलने में दिक्कत हो रही थी, फिर भी उन्होंने बोझिल कदमों से इतना लंबा सफर तय किया। जब कार्यक्रम समाप्त हुआ तो इसके साथ ही रेडी टू लीव का मैसेज भी चला गया। रेडी टू लीव का अर्थ है कि पाँच मिनट के अंदर वहां से विशिष्ट अतिथि को प्रस्थान करना होता है, तब तक बाहर सारा ट्रैफिक रोक लिया जाता है। कार्यक्रम में rashtrapati draupadi murmu अपनी पुत्री के साथ आई थी। राष्ट्रपति और उनकी बेटी फिल्म वालों से गुफ्तगू में इतनी मसरूफ हो गईं कि उन्हें वक्त का ख्याल ही न रहा और तकरीबन 45 मिनट तक बाहर का ट्रैफिक रुका ही रहा।
हमारे वीडियोस को देखने के बाद लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।